हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे और स्वस्थ होंगे। दोस्तों, आज की हमारी कहानी का टॉपिक है लालच। एक ऐसी लड़की की कहानी जो बहुत जल्दी अमीर बनना चाहती थी। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं कि वो अमीर हुई या फिर क्या हुआ उसके साथ। ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए अपनी स्टोरी शुरू करते हैं। आज मेरी शादी की सालगिरह थी। मैं जानती थी कि मेरे शौहर को शादी की सालगिरह याद नहीं होगी, क्योंकि वो ऐसे ही थे, लापरवाह और बेफिक्र से। सो मैंने उनको सरप्राइज़ देने का सोचा। मैंने खुद को और घर को सजाना शुरू कर दिया। मैं बहुत खूबसूरत लगना चाहती थी ताकि वो मुझे देखें तो देखते ही रह जाएँ। मेरा बस चलता तो मैं एक बहुत बड़ी पार्टी करती और सब रिश्तेदारों, जान पहचान वालों को बुलाती और खूब धूमधाम से शादी की सालगिरह मनाती। मगर इतने वक्त में मैं अपने शौहर को जान चुकी थी कि उन्हें लोगों से ज़्यादा घुलना मिलना पसंद नहीं था। इसलिए फिर बेहतर यही था कि हम दोनों ही सालगिरह मनाएँ। आने वाले समय से बेखबर मैं नहीं जानती थी कि मेरे साथ क्या होने वाला है और मैं खुशी खुशी सारा दिन तैयारियों में लगी रही। अपने शौहर की पसंद का खाना ऑर्डर किया और अच्छे से तैयार होकर उनका इंतज़ार करने लगी। जैसे जैसे समय गुजरता जा रहा था, वैसे मेरी चिंता बढ़ने लगी कि अब तक तो मेरे शौहर को घर आ जाना चाहिए था। खाना भी ठंडा हो चुका था, लेकिन मेरा शौहर नहीं आया। ये सोचकर कि आज के दिन तो उन्हें जल्दी आ जाना चाहिए था, मुझे बहुत गुस्सा आ रहा था। रात के एक बज गया और मैं थक हार कर अपने कमरे में सोने जा रही थी। तभी वो शराब के नशे में धुत गिरता पड़ता डोलता हुआ घर के अंदर आया। ये क्या, उसे तो कोई होश ही नहीं था। मेरा खाना और सब तैयारी धरी की धरी रह गई थी, क्योंकि वो इतने नशे में था कि उससे दो कदम नहीं चला जा रहा था और वो डोलते हुए मेरे ऊपर गिर गया। उसके ऊपर से शराब की बहुत बदबू आ रही थी। मैंने उसको परे हटाते हुए गुस्से में कहा कि तुम शराब पीकर आए हो? वो बोला, नहीं, मेरी तबीयत ठीक नहीं है, इसलिए मुझे चक्कर आ रहे हैं। मैंने शराब नहीं पी। वो बोला, मुझे कमरे में ले चलो। मैं उसे देखकर हक्का बक्का रह गई थी कि आज का दिन भी उसे याद ना रहा और नशे में भी झूठ बोले जा रहा है। उसने अपने हाथ मेरे गले में डाल दिए, क्योंकि वो ठीक तरह से खड़ा भी नहीं हो पा रहा था। मैंने उसके दोनों हाथ अपने कांधे से जैसे ही हटाए, वो लड़खड़ाकर ज़मीन पर गिर पड़ा।
वो गुस्से में हिम्मत करके उठ खड़ा हुआ। उसने मेरी कलाई ज़ोर से मरोड़ते हुए कहा, तेरी इतनी हिम्मत कि तू मुझे धक्का देकर गिराएगी? मुझे बहुत गुस्सा आया। मैंने गुस्से में कहा, तुम्हें शर्म नहीं आती शराब पी के अपनी बीवी के सामने खड़े होते हुए? वो बोला, मैंने कौन सा अनोखा काम किया है? दुनिया पीती है। क्लब में आए सारे लोग शराब पीकर अपने घर गए हैं। किसी की बीवी ऐसे आते ही उस पर नहीं बरस पड़ी होगी। मगर तुम छोटे घर से आई हो, तुम क्या जानो कि सोसाइटी क्या होती है। बेवकूफ़ गवार औरत पीछे ही पड़ गई। मेरा गुस्सा सातवें आसमान पर था। एक तो वो शराब पीकर आया था, बजाय माफ़ी मांगने के और मुझे बातें सुना रहा था। मैंने भी उसे खूब खरी खोटी सुनाई और हमारा झगड़ा शुरू हो गया। मेरी गलती थी कि वो नशे में था और मैंने उससे लड़ाई शुरू कर दी। मुझे उसके होश में आने का इंतज़ार करना चाहिए था। अपनी गलती की सजा मुझे भुगतनी पड़ी क्योंकि हमारी लड़ाई काफ़ी बढ़ गई थी और वो बहुत गुस्सा हो गया था। उसी गुस्से में वो मुझे तलाक की धमकी देने लगा। बोला, अगर तुमने जबान ज़्यादा चलाई तो मैं तुम्हें तलाक दे दूँगा। निकल जाओ मेरी ज़िंदगी से। तुम जैसी औरत से शादी करके पछता रहा हूँ। ये सुनकर मैं हक्का बक्का रह गई। मुझे उम्मीद नहीं थी कि वो ऐसा करेगा। मैं सारी रात दूसरे कमरे में बैठी रोती रही। जब सुबह होश आया तो वो घर में नहीं था, वो कहीं चला गया था। मैं उसे छोड़ नहीं सकती थी, इसलिए अच्छी बीवियों की तरह ये बात सह गई। मैं अच्छे से तैयार होकर उसके ऑफ़िस पहुँच गई ताकि हम एक दूसरे के गिले शिकवे मिटा सकें और थोड़ा टाइम बाहर साथ बिताएँ। गार्ड ने बताया कि साहब आज ऑफ़िस आए ही नहीं हैं। मैं उसे लगातार फ़ोन लगा रही थी, मगर फ़ोन बंद आ रहा था। मैं घर वापस आ गई। रास्ता देखते देखते रात के दो बज गए। मैं खिड़की के पास खड़ी थी, तभी उसे गाड़ी से उतरते देखा। उसके साथ एक लड़की भी थी जो उसे सहारा देकर चौकीदार के हवाले करके चली गई। थोड़ी देर बाद वो लड़खड़ाते हुए कमरे में आया और आज भी वो बहुत नशे में था। मैंने पूछा, किस लड़की के साथ आए हो? कौन थी वो लड़की? इस बात पर आज फिर हमारी लड़ाई हो गई। आज तो वो हद पार कर गया। उसने शराब के नशे में मुझे तलाक दे दी और कमरे से बाहर निकाल दिया। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि वो मुझे तलाक दे चुका था। मैं समझ नहीं पा रही थी ये सब क्या हो गया। मेरे कानों में वो तलाक के शब्द काफ़ी देर तक गूंजते रहे। मैं अपने होश में ही नहीं थी।
मैंने कभी नहीं सोचा था कि किस्मत मेरे साथ इतना भयानक मजाक करेगी। अभी कल सुबह की बात तो थी कि मैं कितना खुश थी कि आज मेरी शादी की सालगिरह है। मैं नहीं जानती थी कि मेरा शौहर मुझे शादी की सालगिरह के तोहफे में अगले ही दिन तलाक देगा। मुझे ऐसा तोहफा मिला था जो दुनिया में किसी औरत को नहीं मिला होगा। मैं अपनी बर्बादी का मातम मना रही थी और वो जाकर आराम से सो गया था। मैं सोच रही थी कि अब मैं क्या करूँगी, अकेले घर कैसे जाऊँगी, क्योंकि हर बार मैं अपने शौहर के साथ ही अपने घर जाती थी। मेरा भविष्य तो खराब हो चुका था। मुझे यकीन नहीं हो रहा था कि लव मैरिज करने वाला भी मुझे यूं छोड़ सकता है। अजान की आवाज़ जब मेरे कानों में पड़ी तब मुझे होश आया तो देखा मैंने पूरी रात रात बाहर ज़मीन पर पड़े ही गुजार दी है और रात का सारा मंजर मेरे आंखों के सामने घूमने लगा। मैं सोचने लगी कि अब मुझे यहाँ से जाना चाहिए, क्योंकि तलाक के बाद यहाँ रहने का कोई मतलब ही नहीं बनता था। मैं अपने कपड़े लेने के लिए कमरे में गई। जैसे ही दरवाज़ा खोला तो देखा वो बेड पर पड़ा सो रहा था। मैंने जाकर अलमारी खोली और अपने कपड़े निकालने लगी। अलमारी की आवाज़ से उसकी नींद खुल गई और मुझे बैग में कपड़े रखते हुए देखकर वो हैरानी से बोला, तुम इतनी सुबह सुबह कहाँ जा रही हो? मैंने गुस्से से उसकी तरफ देखते हुए कहा, क्या तुम नहीं जानते कि कल रात तुम मुझे शराब के नशे में तलाक दे चुके हो? वो फौरन उठा और मेरे पैर पकड़ लिए, मेरे कदमों में बैठा और रोते हुए माफी मांगने लगा। मुझसे गलती हो गई, मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ, मैं तुम्हें कहीं नहीं जाने दूंगा। मैंने कहा, मैं भी तुमसे बहुत मोहब्बत करती थी, लेकिन अब रोने धोने से कोई फायदा नहीं है। तलाक के बाद मैं तुम्हारे साथ एक छत के नीचे नहीं रह सकती। वो बोला, अब से मैं शराब पीना छोड़ दूंगा, मैं सब कुछ ठीक कर दूंगा, बस तुम्हें हलाला करवाना पड़ेगा। फिर उसके बाद हम दोबारा निकाह करके साथ साथ रहने लगेंगे, फिर सब ठीक हो जाएगा। मैंने हैरानी से उसकी तरफ देखते हुए पूछा, हलाला वो क्या होता है? तुम यहीं रुको, मैं अभी बंदोबस्त करके आता हूँ। ये कहते हुए वो घर से बाहर निकल गया। जाते हुए वो मुझे एक अजीब से सवाल में उलझाकर चला गया था। मैं सोच में पड़ गई थी कि ये हलाला क्या होता है और उससे सब कुछ ठीक कैसे हो जाएगा। आज मैं जिंदगी के उस मोड़ पर आकर खड़ी थी कि मुझे अपने पसंद की शादी करने पर बहुत पछतावा हो रहा था। मेरा नाम नसीम है। मैं एक गरीब घराने से संबंध रखती थी। मुझसे दो बड़ी बहनें और एक छोटा भाई था। मैं दोनों बहनों से बहुत खूबसूरत थी, इसलिए मैं हर चीज़ पर अपना हक समझती थी।
घर में कुछ भी सामान आता, मैं पहले सबसे पहले लेती और फिर बाद में बची हुई चीज़ें अपने भाई बहनों को देती। मेरी हमेशा से ख्वाहिश थी कि मैं किसी अमीर लड़के से शादी करूँ, जिससे मेरी ज़िंदगी ऐशो आराम से निकले। जो मेरा जीवन साथी हो, वो पैसे वाला होना चाहिए। मैं जिस कॉलेज में जाती थी, वहाँ कई अमीर लड़कियाँ भी पढ़ती थीं। उनमें से कुछ अमीर लड़कियों से मेरी भी दोस्ती हो गई थी। उनका रहन सहन, खाना पीना और उनकी बड़ी बड़ी गाड़ियाँ देखकर मेरा भी बड़ा मन ललचा जाता था। मैं भी वैसी ही ज़िंदगी की ख्वाहिश करने लगी थी। मेरी एक फ्रेंड जिसका नाम निशा था, वो बहुत अच्छी थी। वो भी एक बहुत अमीर घराने से थी। वो मेरे साथ अक्सर मेरे घर भी जाती थी और जब भी वो जाती थी तो बहुत सारे महँगे महँगे गिफ्ट लेकर जाती थी। इसलिए उससे मिलने के लिए मुझे किसी ने कभी नहीं रोका था। लेकिन मैं नहीं जानती थी कि निशा के दिमाग में क्या चल रहा है और ना ही मैं ये जानती थी कि वो मेरे घर एक खास मतलब से आ रही है। जब मुझे पता चला तो मैं हैरान ही रह गई, क्योंकि उसने मुझे कहा था कि वो अपने चचेरे भाई के लिए मेरी बड़ी बहन का रिश्ता मांगना चाहती है। मेरी अम्मा तो खुद ही उसके रिश्ते के सिलसिले में बहुत परेशान थी, इसलिए फ़ौरन कह दिया हाँ ठीक है, तुम लड़के को भी ले आना। दो दिन बाद ही निशा एक बड़ी सी महँगी गाड़ी में स्मार्ट और खूबसूरत से अपने चचेरे भाई को लिए हुए हमारे घर आ गई और मेरी बड़ी बहन का रिश्ता मांग लिया। ये देखकर मुझे बहुत जलन हो रही थी। मैंने निशा से कहा, ये रिश्ता तुम मेरे लिए नहीं ला सकती थी? वो बोली, मैंने सोचा तुम्हारी बड़ी बहन की शादी नहीं हुई है तो पहले उसकी शादी होगी, इसलिए मैं उसके लिए रिश्ता ले आई। मैंने उसे गुस्से में कहा, जाओ अभी अंदर और अम्मा से मेरे लिए कहो। उसने ऐसा ही किया और जाकर अम्मा से कहा, आंटी, मैं अपनी दोस्त के लिए रिश्ता लाई थी, गलती से आपकी बड़ी बेटी का नाम ले दिया। अम्मा उसे मना करने ही वाली थी कि मैंने अम्मा को इशारे से मना कर दिया कि अभी कुछ ना कहें। उनके जाने के बाद मैंने घर में बहुत हंगामा कर दिया कि मैं शादी निशा के कजिन से ही करूँगी, वरना खुदकुशी कर लूँगी। निशा के कजिन को मैं दो तीन बार कॉलेज में आते जाते देख चुकी थी। वो निशा को कभी कभी छोड़ने और लेने आता था। इतना खूबसूरत नौजवान और उस पर दौलतमंद, कोई बेवकूफ़ ही होगी जो ऐसे लड़के से शादी करना नहीं चाहेगी। मैं उसे मन ही मन चाहने लगी थी। घर में सब मुझे मतलबी और खुदगर्ज कह रहे थे।
मैंने सबके तानों पर कोई ध्यान नहीं दिया। मुझे तो बस अपना भविष्य संवारना था और उसके लिए मैं किसी भी हद तक जा सकती थी। इसलिए मैंने सबसे झगड़ कर मतीन से शादी कर ली। मैं उसके साथ शादी करके बहुत खुश थी, क्योंकि मैंने जो चाहा था वो पा लिया था। मेरी ख्वाहिश पूरी हो गई थी। मतीन ने मुझे शादी पर बहुत सारा सोना और हीरे की अंगूठियाँ दी थीं। ये शादी मैंने अपने घर वालों की मर्ज़ी के खिलाफ जाकर की थी। मेरी शादी में मेरे घर वालों की रजामंदी शामिल नहीं थी। मुझे याद है, एक बार अम्मा ने कहा था कि मुझे तो बड़ी वाली बेटी का रिश्ता भी वहाँ नहीं करना था और तुम अपनी जिद लेकर बैठ गई हो। वो लोग हमारे उम्मीदों से बहुत ऊँचे हैं और लड़के के आगे पीछे भी कोई नहीं है तो हमारा दिल नहीं मान रहा है। मगर मेरा तो मान रहा था, क्योंकि मैं निशा को बहुत अच्छी तरीके से जानती थी और वो मेरे लिए कोई गलत फैसला नहीं ले सकती थी। वो निशा का कजिन था, इसलिए मैं बेफिक्र थी। शादी के बाद तो मैं हवाओं में उड़ रही थी, जैसे मेरे पर लग गए हों। वो मेरा बहुत ख्याल रखता था। कुछ दिन तो सुकून से गुजरे, मगर धीरे धीरे मुझे एहसास होने लगा कि मतीन का किसी और लड़की से चक्कर है, क्योंकि जब भी वो, जब भी उसका फ़ोन आता तो वो बाहर बात करने चला जाता था। पूछने पर कहता कि दोस्त का फ़ोन है, और एक दिन जब वो बाथरूम में था, उसके फ़ोन की घंटी बजी। मैंने फ़ोन उठाया तो एक लड़की की आवाज़ थी। मेरी आवाज़ सुनकर उसने फ़ोन काट दिया। इतने में वो बाथरूम से बाहर निकल आया और चीखने लगा कि बिना मेरी परमिशन के मेरे फ़ोन को आज के बाद हाथ मत लगाना। फिर अगले दिन उसने अपनी इस हरकत के लिए मुझसे माफ़ी मांग ली। लेकिन मैं बहुत उलझन में थी। फ़ोन पर जिस लड़की की आवाज़ मैंने सुनी थी, वो कुछ जानी पहचानी सी लग रही थी। मेरे दिल में शक की गांठ लग चुकी थी। वो मेरे लिए बहुत कीमती तोहफे लेकर आता, लेकिन मुझे लगता था कि वो किसी और लड़की के साथ चक्कर चला रहा है। मगर मुझे क्या पता था कि मुझे धोखा देने वाली मेरी अपनी दोस्त होगी। वो निशा थी, जिसको मैंने अपने शौहर के साथ देखा था और उसी की वजह से आज हमारा झगड़ा हुआ था और आखिर में तलाक हो गई। अब अपने घर भी नहीं जा सकती थी, क्योंकि घर वालों को पता चलता तो वो मुझे ताने देते कि हमने तो पहले ही कहा था कि वो लड़का अच्छा नहीं है, और ये बात तो मैं भी समझ चुकी थी कि वो अच्छा लड़का नहीं है, क्योंकि लड़कियों से दोस्ती रखता है और शराब पीता है। मगर अब उसने हलाले की बात की है तो मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या करूँ। फिर मैंने अपनी शादीशुदा बहन को फ़ोन लगाकर पूछा।
हलाला क्या होता है और ये क्यों और कैसे होता है? उसने कहा, तुम ये सब क्यों पूछ रही हो? मैंने कहा, बस यूँ ही, क्योंकि मुझे इस बारे में कुछ पता नहीं है, इसलिए पूछ रही हूँ। वो बोली, इस बारे में तो मुझे भी कुछ नहीं पता। ये हलाला कभी किसी को होते हुए नहीं सुना है। मैं किसी बड़े से पूछ कर बताती हूँ। एक घंटे बाद मेरी बहन का फ़ोन आता है। उसने बताया कि जब कोई मर्द गुस्से में या नशे में या लड़ाई झगड़े में अपनी बीवी को तीन तलाक देता है और फिर उसे बाद में अपनी गलती पर पछतावा होता है कि जो उसने किया वो गलत था, उसे अपनी बीवी से बहुत मोहब्बत है और दोनों एक दूसरे के बगैर नहीं रह सकते हैं और एक दूसरे को छोड़ना नहीं चाहते हैं। गुस्से में, नशे में और दोनों की लड़ाई झगड़े में तलाक हो गई है तो मियाँ बीवी एक दूसरे पर हराम हो जाते हैं और एक दूसरे पर दोनों का कोई हक नहीं होता। फिर भी मियाँ बीवी एक साथ रहना चाहते हैं तो उसके लिए बीवी को किसी दूसरे मर्द से निकाह करना होगा और निकाह करके उसकी बीवी बनकर उसके साथ रहना होगा। फिर जब वो दूसरा मर्द अपनी मर्ज़ी से तलाक दे दे तो उसके बाद उसका पहला शौहर उससे निकाह कर सकता है। इस सारी प्रक्रिया को हलाला कहा जाता है, जो कि शौहर के लिए एक बहुत बड़ी सजा है। इसलिए तलाक को इस्लाम में बुरा माना जाता है। सभी मुसलमान मर्दों को तलाक नाम का शब्द भी अपनी जबान पर लाना सख्त मना है। ये सब सुनकर मैं परेशान हो गई, क्योंकि वो तो मुझसे कहकर गया था कि वो हलाला का बंदोबस्त करने जा रहा है। मैं उसी उलझन में थी कि निशा घर आई। निशा को मैंने बताया कि कल रात एक लड़की उसे छोड़ने घर आई थी, जिसकी वजह से हम दोनों में झगड़ा हो गया और उसने मुझे शराब के नशे में तलाक दे दी। तो निशा ने बताया कि कल रात उसने क्लब में बहुत शराब पी ली थी। वो लड़खड़ाकर ज़मीन पर गिर पड़ा था। कहीं गाड़ी चलाते वक्त उसका एक्सीडेंट ना हो जाए, इसलिए मैं उसे घर छोड़ने आई थी। मैंने कहा, अब तो तलाक हो गई है। निशा बोली, इसमें तुम्हारा कोई कसूर नहीं है, क्योंकि वो तुम्हें खुद तलाक देना चाह रहा था। उसको बस मौके की तलाश थी। उसने जानबूझकर तुम्हें तलाक दी है। मैंने परेशान होकर कहा, मगर वो तो हलाले का कह रहा था। निशा ने कहा, उसकी किसी बात पर यकीन मत करना। अगर हलाले के लिए हाँ की तो तुम फंस जाओगी। उसकी बातें सुनकर मैं तो हक्का बक्का रह गई। मैंने पूछा, क्या मतलब है इस बात का? वो कुछ बता पाती उससे पहले ही मेरा शौहर कमरे में आ गया और बात वही रह गई। वो ये बात उसके सामने नहीं करना चाहती थी। उसने इशारे से मोबाइल फ़ोन दिखाया कि मुझे कॉल करके बात कर लेना और थोड़ी देर बाद वो चली गई। मेरे शौहर के बारे में ये सच कि उसने जानबूझकर मुझे तलाक दी थी, मुझे परेशान कर रहा था।
ऐसा हो ही नहीं सकता, क्योंकि सुबह वो मेरे पांव पकड़कर माफी मांग रहा था कि उसने नशे में मुझे तलाक दे दी और अब निशा कह रही थी कि उसने जानबूझकर ऐसा किया। निशा तो उसकी कजिन थी, फिर उसने मुझे क्यों ये सब बताया? उन दोनों का क्या मकसद था? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। बहुत सारे सवाल मेरे दिमाग में उलझन पैदा कर रहे थे। मैंने अपने शौहर की तरफ देखा तो वो कहने लगा, तुम फिक्र मत करो, बहुत जल्द ही हमारा हलाला हो जाएगा, तब तक तुम दूसरे कमरे में रह सकती हो। मैं दूसरे कमरे में आ गई। उन दोनों का व्यवहार मुझे उलझा रहा था। रात के समय निशा का फोन आया। वो कहने लगी, तुम अपने शौहर के साथ सुरक्षित नहीं हो, अब तो तुम उसकी बीवी भी नहीं रही, तो तुम क्या कर रही हो उसके साथ? मैंने कहा, तुम इस तरह बात क्यों कर रही हो? तुम तो उसकी कजिन हो, जबकि तुमने ही हमारी शादी करवाई है। वो शर्मिंदगी से बोली, मुझे बस ये मालूम था कि वो बहुत थोड़ी बहुत ड्रिंक करता है, पर यह पता नहीं था कि उसके लड़कियों के साथ भी संबंध है और वो गैर कानूनी काम भी करता है। तुम्हारे साथ भी उसका कुछ बुरा करने का इरादा है। उसकी बात सुनकर मैं डर गई। क्या वो सच कह रही है? ये तो सच था कि मुझे किसी वो किसी संदिग्ध हरकतों में शामिल लगता था। मैं ये नहीं सोच सकती थी कि वो मेरे साथ कुछ बुरा कर सकता था। निशा कहने लगी, उसकी किसी बात में मत आना, बस सुबह होते ही वहां से निकल आना। मैंने परेशानी से कहा, मैं कहाँ जाऊंगी? घर नहीं जा सकती, वो माफ नहीं करेंगे। वो कहने लगी, जब तक तुम्हारे घर वाले नहीं मानेंगे तुम मेरे पास मेरे घर में आ जाओ, मगर मतीन को ये बात मत बताना कि मैंने तुम्हें ये सब कहा है। सारी रात मैं उसी सोच में उलझी रही, क्या झूठ है और क्या सच है। फिर मैंने सोचा, उसके साथ एक छत के नीचे रहना भी ठीक नहीं है जब तक कि हलाला ना हो जाए। सुबह ही उसके घर से जाने के बाद मैंने अपना सामान पैक करना शुरू कर दिया तो निशा का फोन आ गया। उसने मुझसे कहा कि आते हुए अपनी सारी ज्वेलरी अपने साथ लेती हुई आना, क्योंकि उस पर तुम्हारा हक है, बाद में तुम्हें ये सब नहीं मिलेगा। बात तो उसकी ठीक थी। एक बैग में मैंने सारी ज्वेलरी रख ली और फिर मैं उसके घर चली गई। निशा ने मुझे अपने छत के ऊपर बना रूम रहने के लिए दिया और उसने कहा कि मोबाइल बंद कर दो और किसी से भी बात मत करना, क्योंकि हो सकता है वो तुम्हें ढूंढता हुआ यहाँ आ जाए, और नीचे मत आना जब तक मैं ना कहूँ। मैं खामोशी से उसकी हर बात मानती गई और ऊपर चली गई। मैं सोचने लगी कि जब मतीन घर आएगा तो मुझे ना पाकर बहुत परेशान होगा। पता नहीं निशा की बात मानकर मैंने ठीक किया या फिर गलत।
फिर सोचा कि निशा तो मेरी दोस्त है, मेरे लिए गलत नहीं सोचेगी। फ़ोन बंद करने से पहले मैंने आखिरी मैसेज देखा तो वो मतीन का था। उसने लिखा था कि हलाले का इंतज़ाम हो गया है। आज के बाद मैं सारी बुरी चीज़ों को छोड़ दूँगा और आगे आने वाली हमारी ज़िंदगी खुशहाल होगी और मैं सब ठीक कर दूँगा। मैं अपनी की हुई इस गलती पर बहुत शर्मिंदा हूँ। मैसेज पढ़कर मेरा मन भर आया और मुझे लगने लगा कि मैंने यहाँ आकर गलती की है। मुझे अपने शौहर के पास चले जाना चाहिए। हो सकता निशा को मेरे शौहर के बारे में कोई गलत फहमी हुई हो। वो बेकार में मेरे शौहर पर शक कर रही है। मैं निशा को बिना बताए चुपके से नीचे उतरी और अपने शौहर के आने से पहले घर चली गई। मैं उसको एक मौका और देना चाहती थी। थोड़ी देर बाद वो आया और आते ही कहने लगा, चलो हम अभी और इसी वक्त हलाला करेंगे। तभी उसे किसी की कॉल आ गई और वो सुनने बाहर चला गया। मुझे उस पर शक था कि कहीं किसी लड़की से तो बात नहीं कर रहा है। मैं उसके पीछे चली गई ताकि उनकी बातें सुन सकूँ। वो कह रहा था, आपका माल तैयार है, मैं उसे लेकर अभी आता हूँ। अरे, मैंने आपको बताया तो है कि अब वो मेरी बीवी नहीं रही, मैं उसे तलाक दे चुका हूँ। अब वो बस आपकी हुई, मेरे पैसे तैयार रखो। इतना सुनते ही मेरे पैरों तले ज़मीन खिसक गई। मेरे आँखों के सामने अंधेरा सा छा गया। इसका मतलब निशा ठीक कह रही थी। मैं ही बेवकूफ़ थी, अच्छे खासे घर से निकलकर दलदल में फंसने के लिए आ गई थी। मैंने ज्वेलरी वाला बैग उठाया, उसको बातें करता छोड़ मैं वहाँ से निशा के घर निकल गई। निशा के घर पहुँची तो वो मुझे ढूंढ रही थी और गुस्से में बोली कि तुम बिना बताए कहाँ चली गई थी। मैंने निशा को सारी बातें बताने का सोचा, लेकिन फिर झूठ बोल दिया कि मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, इसलिए डॉक्टर के पास गई थी। शाम को निशा आई और कहने लगी, एक दोस्त ने खाने पर बुलाया है, तुम्हारा भी मूड फ्रेश हो जाएगा, तुम भी साथ चलो। मैं जाना नहीं चाह रही थी, लेकिन उसके ज़ोर देने पर जाना पड़ा। हम जहाँ गए वो एक घर था। वहाँ जाकर आश्चर्य हुआ कि हम वहाँ सिर्फ़ तीन लोग ही थे। जिस आदमी के घर हम आए हुए थे, वो अजीब आदमी था और मुझे अजीब सी नज़रों से घूर रहा था। निशा वॉशरूम जाने का कहकर जाने कहाँ चली गई? मुझे चिंता हो रही थी। जब वो बहुत देर हो गई और वो नहीं आई तो मैंने उस अजीब आदमी से पूछा, निशा कहाँ है? उसने कहा, वो तो चली गई। मैंने गुस्से में कहा, वो मुझे अकेला छोड़कर कैसे जा सकती है? मुझे कुछ गड़बड़ होने की आशंका हो रही थी। मैंने कहा, मैं भी जा रही हूँ। मैं जाने लगी, उस बूढ़े अजीब आदमी ने मेरा रास्ता रोक लिया और उसने जो मुझे बताया, उसे सुनकर ऐसा लगा जैसे किसी ने मुझे आसमान पर उड़ते हुए हवाई जहाज़ से नीचे धक्का दे दिया हो। मैं सुनकर सन्न रह गई। वो कह रहा था कि वो तुम्हें मेरे पास ही छोड़ने आई थी और बदले में पूरे पचास लाख रुपए लेकर चली गई।
मेरे तो रोंगटे खड़े हो गए। निशा मुझे इस तरह धोखा देगी, मैंने कभी नहीं सोचा था। उस आदमी की बातें सुनकर, उसे देखकर मैं समझ गई थी कि उसकी नीयत ठीक नहीं है। मैंने बिना एक क्षण भी गवाते हुए वहाँ से भागी। उस बूढ़े आदमी ने मेरे पीछे अपने आदमियों को दौड़ा दिया। मैं उन गुंडों से बचकर एक कमरे में घुस गई और पुलिस को फ़ोन लगा दिया और अंदर से दरवाज़ा बंद कर लिया। उसके आदमी दरवाज़ा तोड़ने की पूरी कोशिश कर रहे थे। वो किसी भी वक्त अंदर आ सकते थे। मुझे मेरे लालच ने आज यहाँ तक पहुँचा दिया था। पहले शौहर से धोखा मिला, फिर सहेली ने धोखा दिया। मेरी इज़्ज़त खतरे में थी। मैं दोनों हाथ जोड़कर अपने खुदा को पुकार रही थी और मदद की गुहार लगा रही थी। अपने लालच के लिए अपने खुदा से माफ़ी मांग रही थी। ऊपर वाले को मुझ पर तरस आ गया था और सही टाइम पर पुलिस आ गई और मुझे उन गुंडों से बचा लिया। मैंने रोते हुए पुलिस वालों को सब सच सच बता दिया था। पुलिस ने मतीन और निशा को गिरफ़्तार कर लिया था। पुलिस तहकीकात में पता चला कि मतीन और निशा दोनों किसी बड़े गिरोह के लिए काम करते थे और मेरी जैसी मिडिल क्लास लड़कियाँ जो अमीर होना चाहती हैं, उनको फंसाकर मतीन टाइम पास करता और तलाक देकर उन्हें हलाले के बहाने आगे भेज देता। निशा ने मुझसे जानबूझकर दोस्ती की थी और मतीन से शादी करवा दी। कुछ टाइम तक तो सब सही चलता रहा, लेकिन कुछ दिनों बाद पैसों के लेन देन को लेकर मतीन और निशा में झगड़ा हो गया, जिसका बदला लेने के लिए निशा ने मुझे टारगेट किया और उस बूढ़े अय्याश को बेच दिया। वो तो मेरी किस्मत अच्छी थी कि मैं बच गई, वरना मेरा भी वही हाल होता जो मुझसे पहले वाली लड़कियों का हुआ था। मैं अपने घर गई और मैंने अपने माँ बाप के पैर पकड़कर माफ़ी मांगी। मैं बहुत गलत थी। मैं अमीर होने के लालच में बर्बाद होते होते बची थी। मैंने मतीन जैसे इंसान के लिए अपनी बेपनाह मोहब्बत, ज़िंदगी का एक कीमती साल बर्बाद कर दिया था और आज मैं खाली हाथ खड़ी थी। जो ज्वेलरी उसने मुझे शादी पर दी थी, वो सब नकली थी। अब मुझे अच्छे से समझ आ गया था कि मैं कितनी गलत थी। ज़िंदगी ने मुझे अच्छा सबक सिखाया था। लालच इंसान की सोचने समझने की शक्ति को नष्ट कर देता है। दोस्तों, मोरल ऑफ़ द स्टोरी ये है कि भूख दौलत की हो, शोहरत की हो या अय्यारी की, हद से बढ़ती है तो नज़रों से गिरा देती है। आशा करती हूँ दोस्तों आपको आज की कहानी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए। फिर मिलते हैं आने वाले नए वीडियो में एक नई कहानी के साथ।